नमस्कार दोस्तों, लॉन्च हुआ Manikarnika the queen of Jhansi का पहला गाना। kangana ranaut की टीम ने manikarnika का गाना विजय भव लॉन्च किया है और इस दौरान फिल्म के बारे में खुलकर बातें हुई हैं। kangana ने बताया कि फिल्म के असली हीरो लेखक विजेंद्र प्रसाद, प्रोड्यूसर कमल जैन, गीतकार प्रसून जोशी और म्यूजिक डायरेक्टर शंकर एहसान रॉय हैं और कहीं ना कहीं ये सारी चीजें उनको जाती हैं, यानी कि पूरा जो क्रेडिट है फिल्म का उनको जाता है। kangana ने बताया कि मैंने ऐसी कोई फिल्म नहीं की है जिसमें इतने गाने हैं। manikarnika में आठ गाने हैं और मुझे यकीन है कि इसके गाने दर्शकों को बहुत ज्यादा पसंद आने वाले हैं। फिल्म का पहला गाना जो है वो रिलीज कर दिया गया है, लॉन्च कर दिया गया है, जो झांसी की रानी के साहस और तेज को दर्शाता है। इस गाने को सुनकर वाकई दर्शकों को मजा आ गया है। वहीं kangana ranaut ने फिल्म के दौरान की काफी सारी बातें मीडिया से बात की है और बहुत सारी बातें आ, मीडिया के साथ साझा की हैं। manikarnika 25 जनवरी को रिलीज होगी और फिलहाल फिल्म का प्रमोशन जमकर किया जा रहा है। पहले ये फिल्म कोई और बना रहा था, लेकिन बाद में उनसे फिल्म का सारा जो आइडिया था लेकर kangana कमल जैन ने साथ में इस चीज पर काम किया और साथ में बहुत सारी मेहनत की। कहीं ना कहीं ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर छाने वाली है और अच्छा खासा बिजनेस करने वाली है। लेकिन मैं आपको इस गाने की एक छोटी सी झलक जरूर दिखाऊंगी, ध्यान से देखिए। तो जैसे कि आपने इस गाने में देखा कि जो manikarnika का पहला गाना है बहुत ही ज्यादा अच्छा है, दर्शक इसको बहुत ज्यादा पसंद कर रहे हैं और इसको कुछ ही टाइम में बहुत सारे व्यूज यूट्यूब पर मिल चुके हैं। और कहीं ना कहीं ये पहला गाना ही ये चीज साफ कर देगा कि ये जो फिल्म है आने वाले समय में इसको बहुत ज्यादा पसंद किया जाएगा, कहानी को बहुत ज्यादा पसंद किया जाएगा, क्योंकि kangana ranaut ने इस फिल्म के ऊपर बहुत ज्यादा मेहनत की है, एज अ डायरेक्टर बहुत ज्यादा मेहनत की है, एज अ एक्ट्रेस बहुत ज्यादा मेहनत की है और कहीं ना कहीं इस फिल्म में उन्होंने बहुत जी तोड़कर अपनी जी जान लगा दी है। कहीं ना कहीं उनके जो फैंस हैं इस फिल्म को देखने के लिए बहुत ज्यादा बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और 25 जनवरी को ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने वाली है। इसी के साथ एक और फिल्म है, एक और दमदार कलाकार है जो 25 जनवरी को उनकी फिल्म भी रिलीज होने वाली है। उनका नाम है इमरान हाशमी और उनकी जो फिल्म है जिसका नाम है चीट इंडिया, वो भी 25 जनवरी को रिलीज होने वाली है। तो देखा जाएगा जो, जो टक्कर है अपने आप में, दोनों ही फिल्में अपने आप में बहुत ज्यादा कमाल की हैं, जो स्टोरी है अपने आप में बहुत ज्यादा अच्छी है। तो देखा जाएगा कि किसकी कहानी को दर्शक सबसे ज्यादा पसंद करेंगे और किसकी जो फिल्म होगी अच्छी खासी कमाई करेगी और किसकी जो फिल्म होगी वो सिमट कर रह जाएगी। ये सारी चीजें जानना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप कितना ज्यादा एक्साइटेड है इस फिल्म के लिए, manikarnika the queen of Jhansi के लिए, आप इस चीज को कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बता सकते हैं। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।